आज का जो क्लास है वो टैक्स के बारे में है और जो दो इम्पॉर्टेंट टाइप है टैक्स के, यानी direct tax and indirect tax। तो पहले टैक्स को डिफाइन करते हैं। टैक्स क्या है? A tax is a compulsory contribution. Tax एक कंपल्सरी कंट्रीब्यूशन है, यानी ये लाजमी किया है, पेमेंट है टू the state और गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट को या जो स्टेट को, जो मुल्क को, जो रियासत को की जाती है, लाजमी है, कंपल्सरी कंट्रीब्यूशन, लाजमी पेमेंट है बाय the citizen, यानी सिटीज़न करते हैं, शहरी करते हैं, पब्लिक करते हैं अपने गवर्नमेंट को, अपने स्टेट को। And such amount is used, और ये जो अमाउंट है जो पब्लिक गवर्नमेंट को यानी पेमेंट करते हैं टैक्स का, तो ये जो अमाउंट है सच अमाउंट is used, ये जो अमाउंट है ये इस्तेमाल किया जाता है for the benefit of the common people, आम लोगों के फ़ायदे के लिए। यानी जो पब्लिक है, जो सिटीज़न है, जो अवाम है, वो अपने गवर्नमेंट को जो कंपल्सरी कंट्रीब्यूशन करते हैं, यानी जो लाजमी पेमेंट करते हैं टैक्स की हालत में, और ये जो अमाउंट है ये आम लोगों के फ़ायदे के लिए फिर इस्तेमाल किया जाता है, यानी कॉमन पीपल बेनिफिट किया है। यानी ये जो पैसे है, जो अमाउंट है, इस पे गवर्नमेंट फिर काम का मुख्तलिफ जो यानी काम है वो काम करते हैं गवर्नमेंट। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन बनाते हैं, यानी स्कूल बनाते हैं, कॉलेजेस बनाते हैं, यूनिवर्सिटीज़ बनाते हैं, इस तरह हॉस्पिटल्स बनाते हैं, रोड्स एंड हाईवेज़ इस तरह ये बनाते हैं, dams, public park, airports and ports, libraries वगैरह मुख्तलिफ जो पब्लिक के लिए यानी जो कॉमन बेनिफिट के लिए जो काम है वो गवर्नमेंट यानी इस अमाउंट पे वो गवर्नमेंट यानी वो करती है। अब इसके बाद जो टाइप है यानी direct tax and indirect tax, यानी ये दो टाइप है टैक्स के, इम्पॉर्टेंट टाइप है। तो direct Tax ये भी आसान है, यानी direct Tax से क्या मुराद है? दी टैक्स, वो tax paid by any person, जो कोई भी शख्स अदा करता है, and he does not cover this amount from any other person is called direct tax। यानी वो टैक्स जो एक शख्स अदा करता है गवर्नमेंट को और फिर वो शख्स ये जो अमाउंट है ये दूसरे लोगों से वो यानी कवर नहीं करता, दूसरे लोगों से वो रिकवर नहीं करता, ये जो अमाउंट है यानी फर्स्ट टाइम और लास्ट टाइम फाइनली एक शख्स गवर्नमेंट को अदा करता है, तो इस टैक्स को कहते हैं direct Tax. यानी गवर्नमेंट एक शख्स पे टैक्स लगाता है, वो पेमेंट करता है गवर्नमेंट को, फिर वो शख्स ये पैसे दूसरे लोगों से नहीं लेता, तो इस टैक्स को कहते हैं direct Tax. फॉर एग्जांपल है income tax, जो इनकम पे हम गवर्नमेंट को पेमेंट करते हैं ये direct Tax है। और with holding tax by bank, यानी जो बैंक से लोग ड्राइंग करते हैं, पैसे निकालते हैं और इस पर जो बैंक यानी जो टैक्स यानी डिडक्ट करता है, तो इस टैक्स को क्या कहते हैं, ये विथ होल्डिंग टैक्स है, ये भी किया है, ये direct Tax है। इसके बाद यानी Indirect tax, the tax paid by one person first time, वो टैक्स जो एक शख्स के ज़रिए अदा किया जाता है, एक शख्स इसको अदा करता है, फिर क्या होता है, एंड then इसके बाद he recovers this the said amount, वो ये जो सेड अमाउंट है जो फर्स्ट टाइम वो गवर्नमेंट को अदा करता है from the other people is called indirect tax. एक शख्स गवर्नमेंट को यानी टैक्स अदा करता है, पेमेंट करता है, फिर वो शख्स क्या करता है, ये जो अमाउंट है दूसरे लोगों से ये चार्ज करता है, ये रिकवर करता है। तो इस तरह के टैक्स को कहते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। फॉर एग्जांपल यहाँ पर है कि ये जो सेल्स टैक्स है, यानी एग्जांपल है यहाँ पर इनडायरेक्ट टैक्स का sales tax, यानी जो कारोबारी इदारे हैं जो सेल्स करते हैं तो सेल्स पे गवर्नमेंट को वो टैक्स अदा करते हैं, फिर वो टैक्स फिर फाइनल कंज्यूमर से कारोबारी इदारे फिर रिकवर करते हैं। यहाँ पर एक मिसाल है कि जब हम सेल करते हैं तो एक चीज़ का जो प्राइस है 4000, अब इस पर हम पेमेंट करते हैं गवर्नमेंट को 300, तो अब ये जो 300 हम गवर्नमेंट को पेमेंट करते हैं, फिर ये जो 300 इसमें से हम ऐड करते हैं तो फाइनल सेल्स प्राइस हम लोगों से चार्ज करते हैं 4300। इन 300 का हमने गवर्नमेंट को पहले से पेमेंट किया है, अभी जो 300 है फिर हम यानी फाइनल जो कंज्यूमर है, जो आम सारिफीन है, इससे फिर हम ये रिकवर करते हैं। तो इस तरह के टैक्स यानी जो एक शख्स अदा करता है गवर्नमेंट को, फिर वो टैक्स दूसरे लोगों से रिकवर करता है, चार्ज करता है, पैसे वसूल करता है दोबारा, तो इस तरह के टैक्स को कहते हैं इनडायरेक्ट टैक्स।